now guys, अगद आप Internship सरच कर रहे हैं और एक ऐसी Internship सरच कर रहे है जो कि Virtual हो जसमें आप घर से ही Internship कर पहो और इस Internship को अपने Resume भी मेंचन कर पहो और यहां से आपको Skill भी सिखने को मिल जाए तो यह वीडियों आप लोगों के लिए बहुत ज़दा helpful होने वाली है तो आपको ये onroll भी कर सकते हैं ये opportunity भी यहां से आपको मिल जाती है complete details इस internship के बारे में देखने के लिए आपको वीडियो को complete देखना है because बहुत सरे informative details मैं आपको यहां पर देने वाली हूँ सबसे बहुत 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 बता दू यहां पर जो internship है guys वो data analytics की है, data analyst की internship है so वो candidate जिनको data analytics में जाना है जिनको data analytics में interest है उनके लिए internship बहुत सदे helpful हो सकती है और जिनको interest नहीं है या जिनको knowledge नहीं है data analytics की उनको मैं बताना चाहूंगी guys कि data analytics का जो profile है वो बहुत जादा बूम पर है इस टाइम पर अब यह जो profile होती है इसका actually में काम क्या होता है वो आपको समझना जरूरी है तब ही आपको पिता चलेगा कि आप इसके लिए interested है या नहीं है so company को grow करने के लिए company को revenue generate करने के लिए data analysis की जरूत होती है और अफकोस हर company जो काम करती है वो revenue generation के लिए अपने profit के लिए काम करती है so example के थूरू मैं आपको बताऊंगी आपने data analysis के बारे में so मालीजे कि कोई company है जिसको अपना नया product जो है वो launch करना है अब यह product launch करने के लिए उसको बहुत सरह studies पहले करने होते है बहुत सरह data collect करना होता है like competitors कौन कौन से है कौन से segment के लिए product काम करेगा और यह product जब market में जाएगा तो इसकी कितनी demand होगी ऐसा यह perform करेगा अगर यह perform अच्छा करता है तो company के लिए कितना benefit होगा अच्छा perform नहीं करता है तो company के लिए क्या loss होगा यह सारा data जो है data analyst जो होते हैं वो collect करते हैं उनको clean करते हैं उनको organize करते हैं और जो owners होते हैं company के या फिर जो top management होते हैं उनके सामने represent करते हैं so that वो fair decision ले पाए so data analytics बहुत wide है so अगर आप यहाँ पर जाते हैं इस profile पर जाते हैं definitely career में आप बहुत अच्छे से grow कर सकते हैं अच्छा salary package आप यहां से ले सकते हैं so यह तो बात ही कि data analytics का profile आपका कैसा होता है अगर आप future में select होते हैं इस profile पर KPMG में या फिर किसी और company में तो आप क्या करेंगे अब guys यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ कि क्या benefit आपको यहां से मिलने वाले है so first of all मैंने आपको बता दिया कि यह आपकी जो internship है यह virtual internship है तो आपको घर से ही internship करनी है second thing यह जो internship है यह 100% free है आपको इसके लिए कुछ भी pay नहीं करना है कोई भी student इसके लिए apply कर सकते है so अगर आप graduation pursue करें पोस graduation pursue करें कुछ भी आप pursue करें आप इसके लिए apply कर सकते है and this is self-paced program so two to three hours का यह program है and यहाँ पर practical skills and experience जो है वो KPMG से आपको मिलते है and यहाँ पर जो experience है आपका इस internship के experience है वो अपने resume पे आप mention कर सकते है आपके core task की then आपको instructions मिलती है supervisor से KPMG के आपको उसके बाद में task को complete करना है और अपने work को upload करना है and उसके बाद में आपको compare करना है कि आपने जो काम किया और KPMG के जो model answers है वो कितना match करते है so real examples के KPMG के आप यहाँ से देख सकते हैं और skill gain कर सकते है अब why to join this internship क्यों आपको यह join करना चाहिए so first of all आप यहां से real skill build कर रहे है दूसरी चीज आप यहाँ पर accordingly जो है काम कर सकते है अपने accordingly वो internship को कर सकते है so तीन घंटे आपको यहाँ पर देने है and you can challenge yourself and you can gain real credit apart from this यहाँ पर आपको क्या करना होगा basically आपको यह पता होना चाहिए कि इस internship में आपको करना क्या है so यहाँ पर three parts में है यह so first आपको data quality assessment करना होता है second आप data insight करते हैं third आप data insight and presentation यह तीन चीज़े करते हैं और यह जो internship है guys यह pan-India के लिए available है so इंडिया में आप किसी भी location पे रहते हो आप definitely इस internship के लिए apply कर सकते हो so सबसे पहले तो आपको काम यह करना है इसके लिए apply करना अगरा आप interested है साथ में आपको इस video को share करना है उन लोगों के साथ में जो आपके known है और इस internship को करना चाहते हैं अब guys application link में आपको दिया description box में उस link पे आप click करेंगे तो पूरा page आपके पास open होगा वहाँ पर आपको bottom में register register का option मिल जाता है वहाँ से आपको register करना है अपने आपको अपनी profile वहाँ पर जो है वो create करनी है so कुछ 6-7 steps की profile आपकी वहाँ पर create होती है उसके बाद में कुछ preferences हैं जो आपको select करनी होती है and उसके बाद में आप directly enroll हो जाते हैं और directly जो है आप यहाँ से जो task है उसको करना शुरू कर देते हैं और यहाँ पर जो skills इनके graduates के पास में है जो tasks इनके graduates करते हैं यानि कि जो students already graduates से इनके साथ में काम कर रहे है वो करते हैं वही same task आपको यहाँ पर मिलने वाले है so यहाँ से आपको भी अपनी capabilities का अंदाजा हो जाता है आपको अपनी capabilities पता चल जाती है so guys I hope यह video आप लोगों के लिए काफे ज़्यादा helpful होगी और अगर आपके कोई question है कोई query है कोई भी concern है इस particular profile को लेकर इस particular internship को लेकर या अपने career को लेकर या अप चाहते हैं कोई और topic जो है चानल पर add हो किसी और topic पर वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर हो तो वो भी आप मुझे comment box में बता सकते हैं So guys, I'll see you soon with a new and informative video Till then, take care and keep supporting me